हेलो, नमस्कार एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस एक लाइव टेस्ट के रूप में आपके साथ डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे। दोस्तों, जितने भी लोग हमारे लाइव सेशन के साथ जुड़ रहे हैं, अधिक से अधिक अपने ग्रुप्स में इसको शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर लिखने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आपका इन क्वेश्चंस का अच्छे से रिवीजन हो जाए और आपको एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इनकी pdf के लिए आप हमारे telegram group या फिर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपना स्कोर भी शेयर कर सकते हैं कि आपके 20 में से कितने क्वेश्चन सही हुए। तो शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जैविक घड़ी यानी कि बायोलॉजिकल क्लॉक की तरह कार्य करती है? Which one of the following glands functions as a biological clock? तो इसका राइट आंसर है पीनियल ग्लैंड। तो पीनियल ग्लैंड जो है दोस्तों, ह्यूमन बॉडी के अंदर बायोलॉजिकल क्लॉक की तरह एक्ट करती है। पीनियल ग्लैंड एक अंतःस्रावी ग्रंथि यानी कि एंडोक्राइन ग्लैंड है, जो कि ब्रेन में प्रेजेंट होती है और इसके द्वारा मेलेटोनिन नामक हार्मोन का स्रावण किया जाता है। और मेलेटोनिन क्या करता है, हमारी स्लीप साइकिल और वेक साइकिल यानी कि जो हमारा निद्रा चक्र होता है और जागने का चक्र होता है उसको रेगुलेट करता है। इसीलिए पीनियल ग्लैंड को बायोलॉजिकल क्लॉक बोला जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव कौन सा है? Which one of the largest unicellular organism? तो एसिटेबुलेरिया जो है वो सबसे बड़ा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, जो कि एक प्रकार का ग्रीन एल्गी यानी कि हरा शैवाल होता है। ये सब ट्रॉपिकल वाटर में पाया जाता है और इसका साइज काफ़ी बड़ा और कॉम्प्लेक्स होता है और यह लार्जेस्ट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Acetabularia. अगला प्रश्न, अंगोरा ऊन किस पशु से प्राप्त किया जाता है? Angora wool is obtained from a breed of which of the following animals? दोस्तों, अंगोरा वूल जो है वो खरगोश यानी कि रैबिट से प्राप्त किया जाता है। अंगोरा रैबिट से यह ऊन प्राप्त किया जाता है। यह बहुत ही एक्सपेंसिव यानी कि महंगा, सॉफ्ट और सिल्की वूल होता है। इसका उपयोग sweater, sweater, yarn, scarf, suit और ब्लैंकेट बनाने में इंडस्ट्रीज में किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस मुगल शहंशाह ने तंबाकू के प्रयोग का निषेध किया? Which Mughal ruler prohibited the use of tobacco? तो जहांगीर ने तंबाकू के यूज को बैन कर दिया, यानी कि जहांगीर के शासनकाल में तंबाकू का उपयोग नहीं होता था। जहांगीर फोर्थ मुगल एम्परर था जिसने 1605 से 1627 तक राज किया और इसका वास्तविक नाम था नूरुद्दीन मोहम्मद सलीम। और जहांगीर का मकबरा जो है दोस्तों, टॉम्ब, वह शाहदरा पाकिस्तान में प्रेजेंट है।
अगला प्रश्न है, एक परमाणु के अंदर एक इलेक्ट्रॉन की संपूर्ण ऊर्जा कितनी होती है? What is the total energy of an electron inside an atom. तो जो एटम होता है यानी कि परमाणु होता है, तो उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है उसकी ऊर्जा जो है दोस्तों वो निगेटिव में होती है, हमेशा निगेटिव वैल्यू होती है, यानी कि नेग्लेक्ट होती है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? लेस देन जीरो, यानी कि शून्य से कम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर्स के रेलवेज और एसएससी के एग्जाम्स में काफ़ी बार रिपीटेडली पूछा गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, नाभिकीय ऊर्जा पैदा करने के लिए प्रयुक्त केरल तटों पर मोनाजाइट बालू में कौन सा तत्व प्रेजेंट होता है? The minerals found in the monazite sand of Kerala. दोस्तों केरला के समुद्र के तटों पर मोनाजाइट बालू मिलती है और उनमें यूरेनियम प्रेजेंट होता है, जिसका उपयोग नाभिकीय ऊर्जा यानी कि न्यूक्लियर एनर्जी के प्रोडक्शन में किया जाता है। तो मोनाजाइट बालू में क्या प्रेजेंट होता है? यूरेनियम प्रेजेंट होता है। दोस्तों केरल में सबरीमाला मंदिर भी प्रेजेंट है और इंडिया की फर्स्ट सुपर फैब लैब भी केरल में बनाई गई है। और केरल के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान और केरल के चीफ मिनिस्टर हैं पिनराई विजयन, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के मेंबर हैं। अगला प्रश्न है, एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्रवण आमाशय में स्थित कौन सी कोशिकाओं से होता है? General science के सेक्शन में पूछा जाने वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। H C L is secreted by which of the following cells of stomach. तो दोस्तों स्टमक में हमारी पराइटल या फिर ऑक्सेंटिक सेल्स होती हैं, ठीक है, ऑक्सेंटिक या फिर पराइटल सेल्स होती हैं। इन सेल्स से एच सी एल का स्रवण होता है और एच सी एल हमारे शरीर में भोजन के पाचन में हमारी मदद करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मांसपेशियों का निर्माण करने वाली प्रोटीन का नाम बताइए। Proteins that are responsible for muscle formation. दोस्तों मसल फॉर्मेशन के लिए एक्टिन और मायोसिन नाम के जो प्रोटीन हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं। एक्टिन और मायोसिन को कलेक्टिवली मायोफाइब्रिलर भी बोला जाता है। ये मसल कंपोनेंट और मसल के स्ट्रक्चर फॉर्मेशन में एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, actin and myosin proteins are responsible for muscle formation. दोस्तों अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मालदीव के साथ भारत की समुद्री सीमा बनाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Coastal boundary between India and Maldives. तो इंडिया और मालदीव के बीच की जो कोस्टल बाउंड्री है उसे बोला जाता है एट डिग्री चैनल। उसे क्या बोला जाता है? Eight degree channel. Eight degree channel जो है दोस्तों वो लक्षद्वीप और मालदीव को, इंडिया के लक्षद्वीप और इंडिपेंडेंट मालदीव को सेपरेट करता है। बात आती है मालदीव की, तो मालदीव की कैपिटल है माले। यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वह हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। यहाँ की पार्लियामेंट का नाम है दोस्तों, यानी कि जो संसद है उसका नाम है मजलिस। ये काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। और यहाँ की करेंसी है रुपया। इतनी कर, इंफॉर्मेशन आप यहाँ से याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? Who appoints the member of UPSC. तो यूपीएससी के जो हमारे मेंबर्स होते हैं दोस्तों, उनकी जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा की जाती है। और प्रेजेंट में हमारे यूपीएससी के चेयरमैन हैं अरविंद सक्सेना, ठीक है, इनका नाम आप याद रखेंगे, करंट अफेयर्स की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। और दूसरा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि सीबीएसई यानी कि central board of secondary education के चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? तो सीबीएसई के चेयरमैन है दोस्तों मनोज आहूजा, ठीक है। तो ये रिसेंट के अपॉइंटमेंट हैं, इनको आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, जांस्कर श्रेणी कहाँ प्रेजेंट है? Zanskar range situated in Jammu and Kashmir. तो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर में जांस्कर रेंज प्रेजेंट है। जम्मू एंड कश्मीर से आप एक बात याद रखेंगे, ये अभी रिसेंट में यूनियन टेरिटरी बनी है और इसके पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है। और लद्दाख भी एक यूनियन टेरिटरी बनी है और लद्दाख के जो गवर्नर हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उनका नाम है आर के माथुर, यानी कि राधा कृष्ण माथुर। तो इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे, जांस्कर श्रेणी जो है जम्मू कश्मीर में प्रेजेंट है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिंधु नदी तथा सतलज नदी के बीच हिमालय का भाग क्या कहलाता है? ज्योग्राफी के सेक्शन में पूछा जाने वाला इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है। What was the traditional name of the part of Himalayas lying between Indus and Sutlej? तो इंडस और सतलज के बीच में हिमालय का जो भाग है, ट्रेडिशनली उसे पंजाब हिमालय कहा जाता है। Option number A is right answer. उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी और अगर क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्न नदियों में सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन किसके द्वारा किया जाता है? यानी कि सबसे ज़्यादा मार्ग बदलने वाली नदी, most diverted river in India. तो मोस्ट डाइवर्टेड रिवर कौन सी है दोस्तों? कोसी नदी। कोसी जो है भारत में सबसे ज़्यादा मार्ग बदलने वाली रिवर में से एक है और कोसी को बिहार का शोक यानी कि सौरो ऑफ बिहार भी कहा जाता है। ये बात आप याद रखेंगे, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। और यहाँ से दो तीन बातें मैं आपको और बताते हुए चलूँ कि बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? बंगाल का शोक, सौरो ऑफ बंगाल, बताइए, दामोदर नदी को बोला जाता है, ठीक है। बंगाल का शोक किसे बोला जाता है? दामोदर नदी को। असम का शोक किसे बोला जाता है दोस्तों? Sorrow of Assam, Brahmaputra river को बोला जाता है। और यहाँ से एक क्वेश्चन जो बहुत बार एग्जाम में रिपीटली पूछा गया है कि चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? चीन का शोक, चीन का शोक जो है दोस्तों ये ह्वांग हो नदी को कहा जाता है। कौन सी नदी को? ह्वांग हो। और ह्वांग हो नदी को पीली नदी या फिर येलो रिवर भी बोला जाता है, ठीक। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से याद रखेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न के लिए।
दोस्तों अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, which of the biome is called bread basket of the world, यानी कि किस बायोम को दुनिया की रोटी की टोकरी कहा जाता है। दुनिया की रोटी की टोकरी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस बायोम में सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन किया जाता है। दोस्तों मिड लैटिट्यूड ग्रासलैंड, जिसको कि हम टेम्परेट ग्रासलैंड भी बोलते हैं, इन क्षेत्रों में सबसे अधिक व्हीट प्रोडक्शन होता है। मेनली ये क्षेत्र जो है वो नॉर्थ अमेरिका में लाई करते हैं, तो इसीलिए मिड लैटिट्यूड ग्रासलैंड या फिर टेम्परेट ग्रासलैंड को bread basket of the world भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, Asia and North America are separated by which strait. ठीक है, तो एशिया और उत्तरी अमेरिका को अलग करने वाली जो स्ट्रेट है, जो जलसंधि है, उसका नाम बताइए। दोस्तों बेरिंग जल डमरू मध्य, ठीक है, बेरिंग स्ट्रेट द्वारा एशिया और नॉर्थ अमेरिका को सेपरेट किया जाता है। Option number C is right answer. Most important question है, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, the stagnant water at the bottom of a lake is called. एक झील के जो तल पर स्थिर पानी होता है उसे क्या कहा जाता है? दोस्तों एक झील होती है यानी कि एक लेक होती है, जो उसके टॉप में जो वाटर प्रेजेंट होता है, जो मूविंग वाटर होता है, जो उसके टॉप में प्रेजेंट होता है, उसे बोला जाता है एपी एपीमिलियन, ठीक है। और जो सबसे बॉटम में होता है उसे बोला जाता है हाइपोमिलियन, ठीक है। Option number D is right answer. और इसकी एक खास बात ये होती है कि इसका टेम्परेचर जो होता है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है, इसका टेम्परेचर कभी चेंज नहीं होता है, यानी कि हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो stagnant water at bottom of lake is called hypominion. अगला प्रश्न है, who were the first kings to issue gold coins in India. तो भारत में सर्वप्रथम बार कौन से ऐसे राजा थे जिन्होंने सोने के सिक्के जारी किए, ठीक है। तो दोस्तों हिस्ट्री की बुक्स में ये लिखा गया है कि जो इंडो ग्रीक्स यानी कि भारत यूनानी थे, इनके शासनकाल में ही भारत में सोने के सिक्के जारी हुए थे, ठीक है। ये उनमें अपनी स्मृतियां अंकित कराते थे, यानी कि कोई अपना कॉमेमोरेट बनाता था सोने के सिक्कों पर, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंडो ग्रीक्स। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, who called the newspapers the bible of democracy. तो किसने जो न्यूज़पेपर्स होते हैं, प्रिंट मीडिया होती है, उसे बाइबल ऑफ डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र का बाइबल बोला। दोस्तों इसका आंसर है वाल्टर लिपरमैन, ठीक है। वाल्टर लिपरमैन द्वारा क्या कहा गया कि जो न्यूज़पेपर्स हैं वो बाइबल ऑफ डेमोक्रेसी हैं। अगला प्रश्न है, on which of the following rivers is Bangkok located, यानी कि बैंकॉक किस नदी के तट पर स्थित है। तो दोस्तों बैंकॉक जो है वह थाईलैंड की राजधानी है और थाईलैंड की जो करेंसी है वो करेंसी है बाट, ठीक है।
थाईलैंड की करेंसी आप याद रखेंगे, बाहट वहाँ की करेंसी है। तो बैंकॉक किस नदी के तट पर स्थित है? बैंकॉक चाओ फ्राया नदी के तट पर स्थित है। ठीक, इसको आप याद रखेंगे। अब यहाँ से दो तीन क्वेश्चन एग्जाम्स में और पूछे जाते हैं कि पेरिस किस नदी के तट पर स्थित है? तो पेरिस जो है दोस्तों वो सीन नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, ध्यान दे दीजिएगा, पेरिस सीन नदी के तट पर स्थित है। लंदन जो है दोस्तों वो किस नदी के तट पर स्थित है? तो लंदन टेम्स नदी या फिर थेम्स नदी के तट पर स्थित है। और न्यूयॉर्क किस नदी के तट पर स्थित है? न्यूयॉर्क जो है वो हडसन रिवर के तट पर स्थित है। ठीक है, तो इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे, थाईलैंड चाओ फ्राया रिवर के तट पर स्थित है। दोस्तों आज का अंतिम प्रश्न है, इसके बाद आप कमेंट बॉक्स में हम अपना स्कोर शेयर कर सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें से आते थे और कितने क्वेश्चन आपके सही हुए और कितने क्वेश्चन गलत हुए, ताकि हमको तो पता चले कि कितने बंदे इसको सही कर रहे हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, who is the author of a famous book a better India a better world. ये बहुत ही फेमस बुक है, इसके लेखक का नाम बताइए। दोस्तों a better India a better world यानी कि एक बेहतर दुनिया और एक बेहतर भारत जो है ये एन आर नारायण मूर्ति द्वारा लिखी गई। अब N R N R Narayan Murthy कौन है? ये इंडिया के बिलियनियर और जो बहुत ही फेमस टेक कंपनी है इन्फोसिस के को फाउंडर और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं। ठीक है, इन्फोसिस कंपनी का नाम आपने सुना होगा, तो ये उसके को फाउंडर और चेयरमैन है एन आर नारायण मूर्ति। और इनकी जो मिसेज हैं, इनकी जो पत्नी है, उनका नाम है सुधा मूर्ति, वो भी एक फेमस पर्सनैलिटी हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. तो दोस्तों ये थे हमारे आज के प्रश्न जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। ये सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण हैं, C I S F, B S F और दिल्ली पुलिस head constable, army के एग्जाम के लिए, एस एस सी के एग्जाम्स तो और रेलवे के एग्जाम्स तो ये क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अधिक से अधिक। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।